Hello friends, myself doctor Sushila Saini, gynaecologist and obstetrician, director JaipurDoorbeenHospital, एक बार फिर से आपके सामने हाजिर हैं इस नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। फ्रेंड्स, आज हम बात करने जा रहे हैं प्रेगनेंसी में होने वाली खुजली के बारे में। बहुत सी महिलाएं हमें कंप्लेन करती है कि उनको खुजली हो रही है, इसमें हाथों में खुजली या पैरों में खुजली या पेट के आसपास के हिस्सों में उन्हें काफ़ी ज़्यादा खुजली होती है और itching के कारण उनके लाल लाल निशान भी बन जाते हैं। तो आपने देखा होगा इस तरीके के, के निशान, बड़े बड़े निशान बन जाते हैं और पेशेंट को नींद भी नहीं आती और बहुत डिस्कम्फर्ट भी होता है, बहुत डिस्टर्बेंस भी होता है। तो उनको लगता है कि ये नॉर्मल खुजली है या और कोई बीमारी है। तो जो प्रेगनेंसी के दौरान होने वाली जो itching है उसको ऑब्स्टेट्रिक कोलेस्टेसिस के नाम से जाना जाता है। ये एक प्रकार की बीमारी है और इसका इलाज होना ज़रूरी है। तो यानी कि अगर आपको प्रेगनेंसी में खुजली हो रही है तो आप अपने डॉक्टर की सलाह ज़रूर लीजिए और उनसे ये कंसल्ट कीजिए कि आगे इसमें क्या हो सकता है। आपकी जानकारी के लिए हम ये बताना चाहेंगे कि जो प्रेगनेंसी में जो खुजली होती है अमूमन सातवें आठवें महीने के आसपास होती है, लेकिन किसी किसी को तीसरे चौथे महीने के आसपास भी देखने को मिलती है। इसका जो मुख्य कारण होता है वो जनरली, अ, लीवर में होने वाले, अ, केमिकल डिपोजिशन के कारण होता है कि जो लीवर में एक बाइल एसिड नाम का केमिकल बनता है जो चमड़ी के नीचे, स्किन के निचले हिस्से में जमा हो जाता है, जो कि itching का कारण बनता है। ये तो मोस्ट कॉमन कारण है, बट कई बार स्किन की अदर बीमारियां भी हो सकती है जो खुजली का कारण बनती है। बट प्रेगनेंसी में itching अगर है तो डेफिनेटली सबसे पहले ऑब्स्टेट्रिक कोलेस्टेसिस को ही, अ, रूल आउट किया जाता है। यदि हम और इसके खुजली के और कारण देखते हैं तो उसमें मोस्ट कॉमन हो सकता है कि जैसे स्किन की ड्राइनेस हो सकती है, कोई रैशेज हो सकते हैं, कोई एलर्जिक रिएक्शन हो सकती है, या कोई सोप या कोई क्रीम के इस्तेमाल करने से ड्राइनेस या, अ, केमिकल रिएक्शन की वजह से itching हो रही हो, या फिर स्केबीज हो सकता है, या फिर, अ, जैसे दीमक के इनके काटने से, अ, कई प्रकार के स्किन रैशेज बन जाते हैं तो वो भी प्रॉब्लम हो सकती है। किसी को डस्ट या माइट से एलर्जी हो सकती है तो उसके कारण भी itching होती है। तो अगर ये जो जनरल कारण है उसके लिए आप डर्मेटोलॉजिस्ट से यानी कि स्किन स्पेशलिस्ट से कंसल्ट कर सकते हैं और उसमें नॉर्मल सिट्रीजिन की दवाई खाने से भी फ़ायदा पड़ जाता है। और अगर ड्राइनेस है तो आप, अ, सिंपल इमोलिएंट या ऑयल या क्रीम लगाकर भी आप उससे आराम पा सकते हैं। बट यदि ये ऑब्स्टेट्रिक कोलेस्टेसिस है तो इसका ट्रीटमेंट अनिवार्य है, क्योंकि ये बच्चे के लिए घातक हो सकता है, जानलेवा साबित हो सकता है। तो प्रेगनेंसी में होने वाली itching को हल्के से ना लें, डॉक्टर्स के ज़रूर मिलें और उसका ट्रीटमेंट ज़रूर करवाइए। अगर यदि खुजली है तो डॉक्टर के पास जाएंगे तो आपके लीवर फंक्शन टेस्ट करवाए जाते हैं। लीवर फंक्शन टेस्ट के साथ में बाइल एसिड का लेवल भी चेक कराया जाता है। यदि इन दोनों में प्रॉब्लम आती है तो यूडिलिव नाम की टैबलेट दी जाती है, जिससे कि इसको थोड़ा कंट्रोल किया जाता है। इसका कोई डेफिनेटिव एज सच कोई ट्रीटमेंट नहीं है, बट लोकल, अ, लोशन लगाने को दिया जाता है, खुजली के लिए सेट्रिजिन की गोली दी जाती है और, अ, ये टैबलेट दी जाती है।
इसके अलावा आपको जो ध्यान रखने की बात है कि आप बच्चे के मूवमेंट्स पर ध्यान रखिए, क्योंकि जो बाइल एसिड नाम का जो साल्ट होता है, जो केमिकल है, वो कार्डियोटॉक्सिक होता है, यानी कि हार्ट के लिए बहुत ही पॉइजन की तरह काम करता है और ये कई बार बच्चे की हार्ट बीट रोक देता है, जिससे कि बच्चे की पेट में अंदर सडन डेथ हो सकती है। इसीलिए हम इस बीमारी को बहुत सीरियसली लेते हैं, क्योंकि इसमें कई बार आ, हम लोग भी प्रेडिक्ट नहीं कर पाते कि कब बच्चे को क्या पोजीशन होने वाली है। जैसे कि हमने अभी देखा कि बच्चे की धड़कन आ रही है, लेकिन हो सकता है एक घंटे बाद, दो घंटे के बाद बच्चे की धड़कन ना मिले, तो it is a quite serious condition. तो जब भी आपको लगे कि ईचिंग है तो डॉक्टर से मिलकर उसका ट्रीटमेंट तुरंत स्टार्ट करवाइए, ताकि आप अपना और अपने बच्चे का स्वास्थ्य की ध्यान रख सकें और अपने बच्चे की सुरक्षा कर सकें। इसका डेफिनेटिव ट्रीटमेंट नहीं है, फिर भी जो पॉसिबल ट्रीटमेंट अवेलेबल है वो हमें लेना चाहिए और बच्चे की मूवमेंट्स का ध्यान रखना चाहिए और डॉक्टर की सलाह के अनुसार आगे कार्य करना चाहिए। इससे रिलेटेड अगर आपका और भी कोई सवाल या जब क्वेश्चन है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख के पूछ सकती हैं। हम आपके सवालों के जवाब देने की पूरी कोशिश करेंगे। आपसे फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक नमस्कार।